Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे worksheet 3 के क्वेश्चंस को, और ये अपना है क्वेश्चन नंबर 1। कहता है फाइंड द मिसिंग न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर। तो कहीं कहीं हमारा ये जो न्यूमरेटर है वो मिसिंग है, कहीं कहीं हमारा डेनोमिनेटर मिसिंग है, तो हम कैसे यहाँ पे, आ, फाइंड करेंगे। तो देखिए जहाँ पे हमारा न्यूमरेटर मिसिंग है ना, वहाँ पे हम डेनोमिनेटर को देखेंगे। तो ये हमारा फ्रैक्शन क्या है, वन अपॉन टू है। अभी यहाँ पे क्या है ना, 4 है। तो आप देखिए, आ, 2 को कितना से मल्टीप्लाई करने पर 4 आ जाएगा, तो 2 को 2 से मल्टीप्लाई करने पर 4 आ जाएगा। तो इसका मतलब डेनोमिनेटर में 2 से मल्टीप्लाई किया गया है, तो हम न्यूमरेटर में भी 2 से ही मल्टीप्लाई करेंगे। तो अगर आप 1 को 2 से मल्टीप्लाई करते तो क्या आपको मिलता है, 2। तो आप यहाँ पे 2 फिल करेंगे। ओके, जैसे कि आप यहाँ पे देख लीजिए वन अपॉन टू है, अगर हम इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हम लोग को यहाँ पे क्या मिलेगा, टू अपॉन फोर। तो ये हमारा टू अपॉन फोर हो गया। इसी तरह से यहाँ भी देखिए ये हमारा 6 है, तो 6 को हम किससे मल्टीप्लाई कर दें ताकि हमारा 18 आ जाएगा। तो ये हमारा क्लियर है, यहाँ पे 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इसका मतलब ये है कि हमको 4 को भी 3 से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो अगर हम 4 को 3 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हम लोग को क्या मिल जाता है, 4 थ्री जा ट्वेल्व मिल जाता है। तो इस तरह से हम यहाँ पे फिल कर सकते हैं बड़े आसानी से। ओके, अब देखिए सी नंबर में हमारा यहाँ पे डेनोमिनेटर मिसिंग है, तो ये हमारा 7 है, ये हमारा 42 है। तो 7 का टेबल आप कितना टाइम्स लेंगे तो 42 आ जाएगा। तो सिंपल है, आपको यहाँ पे 6 टाइम लेना पड़ेगा, यानी 6 से मल्टीप्लाई करेंगे तो नीचे भी आपको 6 से ही मल्टीप्लाई करना चाहिए। ओके, तो आपको क्या मिल जाएगा, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर। तो इस तरह से 54 हमारा यहाँ पे आ जाएगा। ये देखिए 3 का टेबल कितना टाइम्स लेंगे, 8 टाइम्स लेंगे तो हमारा 24 आ जाएगा। इसी तरह से 5 का टेबल अगर 8 टाइम्स लें तो कितना आएगा, 40 आएगा। तो हमारा यहाँ पे 40 हो जाता है। फिर आप देखिए ये हमारा है 15, ठीक है, 15 को हम कितना से मल्टीप्लाई करेंगे, अ, 15 को हम 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास 75 आ जाएगा। तो यहाँ पर भी हमको 12 है, 12 को 5 से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो 12 फाइव जो कितना हो जाएगा ना, 60 हो जाएगा। तो हम यहाँ पे 60 पुट कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए 27 है, ओके, और यहाँ पे हमारे पास 9 है। तो ये हमारा कितना हमको करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। तो 27 को अगर हम कौन सा नंबर से डिवाइड करें ताकि 9 आ जाएगा, तो 3 से डिवाइड करना पड़ेगा। कुछ इस तरह से ये 27 है, ठीक है। अगर हम इसको डिवाइड कर लेते हैं किससे, 3 से, तो हमको क्या मिल जाता है, 9। तो इस तरह से हम यहाँ पे 30 को भी डिवाइड कर लें, किससे डिवाइड कर लें, 3 से, तो हमको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, 10 मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे 10 फिल कर लेंगे। बस ऐसे ही हमको यहाँ पे करना है। लास्ट ये देखिए हमारे पास है, यहाँ भी हम सेम करने वाले हैं। ये हमारा कितना है, एटी वन है। एटी वन को हम किससे डिवाइड करें ताकि नाइन मिलेगा? तो यहाँ पे आपको पता है नाइन नाइन जो एटी वन होता है। तो अगर हम यहाँ पे नाइन से डिवाइड कर लें, ठीक है, तो हमको क्या मिल जाएगा? नाइन मिल जाएगा। तो यहाँ पर भी हमको नाइन से ही डिवाइड करना पड़ेगा। तो अगर हम फोर्टी फाइव को नाइन से डिवाइड करते हैं क्या मिलता है? फाइव मिल जाता है। अब देखिए हमारे पास यहाँ भी सेम है, ये हमारा सिक्सटी है। सिक्सटी हमारा ट्वेल्व का टेबल में कितना टाइम्स में आता है? तो हम लोग को पता है ये हमारा आता है ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी। ओके, इसका मतलब ये हो रहा है कि अगर हम सिक्सटी को डिवाइड करेंगे फाइव से तो हमको क्या मिल जाएगा? ट्वेल्व मिल जाएगा। तो यहाँ पे सिक्सटी को किससे डिवाइड किया गया है? फाइव से डिवाइड किया गया, तब जाके क्या मिल गया है? ट्वेल्व। तो आप यहाँ पे फाइव से डिवाइड कर लीजिए ट्वेंटी को। अगर आप यहाँ पे फाइव से डिवाइड करते हैं तो क्या मिलता है? फोर मिलता है। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे कंप्लीट कर लिए question number one. Okay, next question number second हमारे पास यहाँ पे कहता है find the equivalent fractions of one upon three with numerator कितना होना चाहिए? फाइव होना चाहिए। तो ये वन अपॉन थ्री है, इसका हमको इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है। तो हम यहाँ पे क्या लिखते हैं ना, हम लिखेंगे जो हमारा फ्रैक्शन दिया हुआ है वन अपॉन थ्री, ये हमने नोट कर लिया। अब हमारा न्यूमरेटर कितना होना चाहिए? फाइव होना चाहिए। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं ना, हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमको ये हमारा न्यूमरेटर में कितना है? थ्री है, ठीक है। तो थ्री रखेंगे और चलिए इसको हम कैंसिल कर लेते हैं। वन अपॉन थ्री नोट कर लिए, ठीक है। इसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं किससे? फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारा कितना आ जाता है? फाइव वन जा फाइव और यहाँ पे फाइव थ्री जा फिफ्टीन। तो अभी देखिए हमारा न्यूमरेटर कितना हो गया, न्यूमरेटर हमारा फाइव हो गया और इस तरह से ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। ओके, नेक्स्ट हम यहाँ पे बी नंबर को चेक कर लेते हैं। यहाँ पे डेनोमिनेटर होना चाहिए एटीन। तो हमारे पास जो फ्रैक्शन दिया हुआ है वो है वन अपॉन थ्री। तो अभी ना वन अपॉन थ्री को हम कौन सा नंबर से मल्टीप्लाई करें ताकि हमारा डेनोमिनेटर कितना हो जाए, एटीन हो जाए। तो क्लियर है, हम यहाँ पे सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स वन जा सिक्स हो जाएगा और सिक्स थ्री जा एटीन हो जाएगा। तो डेनोमिनेटर हमारा कितना हो गया, एटीन हो गया और ये हमारा आंसर भी आ जाता है। नेक्स्ट हम यहाँ पे सी नंबर की बात करें तो हमारा न्यूमरेटर कितना होना चाहिए, एलेवन होना चाहिए। हमारा फ्रैक्शन क्या दिया हुआ है, वन अपॉन थ्री। तो वन अपॉन थ्री लिखेंगे और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो कौन सा नंबर से मल्टीप्लाई करें, हमको इलेवन चाहिए, यहाँ पे वन है तो हम इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो इलेवन वन जा इलेवन हो जाएगा और नीचे हमारा कितना हो जाएगा, थर्टी थ्री हो जाएगा। तो इस तरह से ये भी हमारा बन जाता है।
अब नेक्स्ट हमारे पास थर्ड नंबर क्वेश्चन है, कहते हैं change five upon nine into an equivalent fraction with denominator fifty four. हमको डेनोमिनेटर कितना करना है, फिफ्टी फोर करना है। तो हमारे पास फ्रैक्शन क्या दिया हुआ है, फाइव अपॉन नाइन दिया हुआ है और डेनोमिनेटर फिफ्टी फोर करना है। तो हमारे पास डेनोमिनेटर में क्या है, नाइन है। तो आप देखिए ये हमारा फिफ्टी फोर चाहिए और डेनोमिनेटर में है नाइन, तो फिफ्टी फोर को अगर हम नाइन से डिवाइड करते हैं तो हमको क्या मिल जाता है, सिक्स मिल जाता है। इसका मतलब ये हो गया कि ये जो हमारा फ्रैक्शन दिया हुआ है इसको अगर हम सिक्स से मल्टीप्लाई कर दें, ओके, तो हमारा डेनोमिनेटर में कितना हो जाएगा, फिफ्टी फोर हो जाएगा। फाइव सिक्स जा थर्टी हो गया हमारा न्यूमरेटर में और नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर हमारा हो गया डेनोमिनेटर में। ये हमारा आंसर हो जाता है। लास्ट क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे फोर है, कहता है change twenty upon twenty eight into an equivalent fraction with numerator five. हमको न्यूमरेटर कितना लाना है, फाइव लाना है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम चेक करेंगे न्यूमरेटर में हमारे पास क्या है। तो ये जो फ्रैक्शन है यहाँ पे न्यूमरेटर में हमारा ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी को हम क्या करते हैं यहाँ पे डिवाइड करेंगे अगर फाइव से तो हमको क्या मिलेगा, ये देखिए फोर मिलेगा। ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि हम यहाँ पे जो हमारा फ्रैक्शन दिया हुआ है ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी एट, हम इसको डिवाइड कर लेंगे। किससे डिवाइड करेंगे, तो हम यहाँ पे फोर से डिवाइड करेंगे। जब फोर से डिवाइड करते हैं तब हमारे पास क्या होता है, ये देखिए फोर से डिवाइड करने पर हमको यहाँ पे न्यूमरेटर में फाइव मिल जाएगा। ट्वेंटी को फोर से डिवाइड करने पर फाइव और ट्वेंटी एट को फोर से डिवाइड करने पर सेवन। तो ये हमारा आंसर आ गया। हमारा जो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बना है उसमें न्यूमरेटर कितना चाहिए था, फाइव, और यहाँ पे हमारा फाइव न्यूमरेटर आ चुका है। ओके, तो इस तरह से हमारा कंप्लीट हो गया worksheet 3 के यहाँ पे सारे क्वेश्चंस को हमने सॉल्व कर लिया।